हेला आपको च balcony मैं बहुत मोटी ओ गई हो गई यूंगा बिल्कूल बी अच्छा फॉट नियुक्त ऐसेवीट बॉलने कोई चुरूर कम आपको yajبके र्फरो कम होगे देव वन में आपको only foods कहाने है for example apple, grapes, orange, cherry, strawberry आप खीरा भी खा सकते हैं watermelon इसे आपको foods खाने हैं फिर आपको banana बिल्कुल अबर्ट करना है बनाना आपको बिल्कुल भी खाना नहीं है और fruits आपको lunch में, dinner में, breakfast में same खाने हैं lunch में भी आपको fruits ही खाने है और dinner में भी आपको fruits ही खाने है और 2-3 liter minimum आपको पानी पिना है day two, day two को आपको only boiled vegetables खाने है for example coriander leaf, onion, beans, cucumber, broccoli ऐसे आपको boiled vegetables से आपको खाने है breakfast में आपको boiled potato खाने है उसके बाद lunch में और dinner में आपको boiled vegetables खाने है boiled vegetables में आपको pinchak salt and black pepper आप यूज़ कर सकते है और 2-3 liter minimum पानी आपको पीना है day three, day one and day two diet plan following day three potato and banana आपको बिल्कुल avoid करने है breakfast में आपको only fruits खाने है lunch में आपको boiled vegetables करने है और dinner में आपको boiled vegetables ही खाने है boiled vegetables में आप pinchak salt and black pepper आप यूज़ कर सकते है three liter water minimum आपको पीना है day four, day four को आपको only banana ही खाने है breakfast में आपको दो banana और एक glass दूद पीना है उसके बाद lunch में आपको तीन पनाना खाने है और एक glass दूद पीना है evening में आपको तीन पनाना खाने है दूद आपको नहीं पीना है और lunch में आपको तीन पनाना खाने है और एक glass दूद पीना है दूद में आपको कुछ भी डालना नहीं है only four दूद ही पीना है Day 5, Day 5 में आपको boiled rice and tomato खाने है, breakfast में आपको thin tomato खाने है, tomato में आप pinchak salt and black pepper आप यूज़ कर सकते हैं, उसके बद आपको lunch में boiled rice खाने है, boiled rice में आपको pinchak salt आप यूज़ कर सकते हैं, black pepper भी यूज़ कर सकते हैं, उसके बाद evening में आपको 2 tomato खाने हैं, tomato में आप pinchak salt and black pepper यूज़ कर सकते हैं और last dinner में आपको boiled rice काने हो और boiled rice में आपको 아무оль namely salt and black paper यूज़ सकते हैं minimum 3 liter पानी आपको पीना है डे 6 और डे 7 चमें अपको प्रेइपस्ट में आपको fruits खाने है लंच में आपको boiled vegetables and rice और dinner में आपको boiled Mueller vegetables और राइस खाने है एंड नेक्स्ट मॉर्निंग यू चेक यूर्वेट यकीन मानिये आप बहुत खुश होंगे ये मेरा एक्सपीरियंस है अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज डू लाइक शेर कमेंट एंड सब्सक्राइब नाइब थैंक यू